स्पेशल रिपोर्ट का वक्त है नमस्कार मैं रविंदर सिंग आपके साथ इसराइल ने हमास के मिलिटरी विंग के टॉप कमांडर मुहम्मद दाइफ को भी मौत के घाट उतार दिया है दाइफ के बाद नितन्याहू की हिट्लिस में टॉप पर अब कौन आ गया है स्पेशल रिपोर्ट में आई वो ही दिखाते हैं आपको इस्माइल हानिया को मिसाइल से उड़ाया मौहम्मद दाइफ को रॉकेट से दफनाया नेतन्याहू की हिट्लिस टॉप पर खालिद मेशाल हमास में आसू बहाने वाला भी नहीं छोड़ेंगे नेतन्याहू खून से सनी घाजा की गलिया वीरान खंडहर बना रफा यहां कदम कदम पर मौत खड़ी है इस्रेयल के दुश्मन जहां भी हैं वहां उनकी कबर खुद रही है वो फिर चाहे इरान हो लेबनान हो यमन हो या खाड़ी का कोई मुल्क इस्रेयल के दुश्मन कहीं सलामत नहीं इस्रेयल पहले दुश्मन को मारता है दुश्मन की मौत की तस्दीग करता है और फिर पूरी दुनिया को दुश्मन के खात्मे के इतला दीता है हमास की मिलिटरी विंग के कमांडर के सफाय के 19 दिन बाद इसरेल ने घाजा का लादेन कहे जाने वाले मुहम्मद दाइफ की मौत की पुष्टी कर दी यानी दो दिन के भीतर इसरेल ने हमास के दो बड़े और खुंखार लीडरों का सफाय कर डाला है इसरेल के लिए मुहम्मद दाइफ की मौत इसमाईल हानिया से भी ज्यादा माइने रखती है माइने इसलिए क्योंकि मुहम्मद दाइफ साथ बार पहले भी मौत को चत्मा दे चुका है इसलिए इस्रेल ने उसके मौत के कई दिनों तक तक्तिश की, हर एक बात की जांच की, आखिर में दैफ के The End को कन्फर्म किया गया, लेकिन जैसी मौत उसे दी गई, वो हमास के होश उड़ाने वाली है, 13 जुलाई के खौफनाक हमले की डीटेल देखिए खान योनुस के अलमवासी शरणार्थी शिवर के करीब इस्रेली फोर्स ने उपरेशन शुरू किया था, जमीन पर सेना की पल्टन बारूद बरसा रही थी, तो आस्मान से रॉकेट की बॉच्छार की जा रही थी, आईडियफ के ओपरेशन में 90 से ज़्यादा लोग धेर हो गए, बंबारी से कई मकान खंडर बन गए, ये हमला हमास के मिलिटरी चीफ और उसके सहयोगीर रफास सलमा को निशाना बना कर गिया गया था, लेकिन आईडियफ को अंदाजा भी नहीं था कि खान योनुस में उ अलमवासी में जंगी जट से एर स्ट्राइक की थी, मुहम्मद दैफ को मारने के लिए 2000 किलोग्राम के आठ बमों से हमला किया गया, जिसके धमाके से अलमवासी के कई मकान जमिंदोज हो गया, हलाकि दाइफ मरा या नहीं ये कन्फरम नहीं हो रहा था, 13 जुलाई को इस्र इस्रेल ने दावा किया कि दाइफ की मौत की जानकारी सबसे पहले हमास और हिजबुला को लगी थी, लेकिन लडाकों का होसला ना तूटे, इसलिए टॉप कमांडर की मौत को राज बनाए रखा गया, एक आखवाले दाइफ का रुद्बा क्या था, इसे इस्रेल में उसे 23 को इस्रेल पर हुए सबसे भीशन हमले का मास्टर माइंड दाइफ ही बताया जाता है, दाइफ का आतंक इस्रेल में इस कदर इसलिए था क्योंकि वो हमास के टेरर टनल रणनीती का भी मुखिया था, जबकि मुहम्मद दाइफ वीलचेयर पर रहते हुए सारे ओपरेशन अंजाम दे रहा था, क्योंकि हमास लड़ाकों के इस सरगना के, एक आख नहीं, बाया हाथ नहीं, दाहिना हाथ नहीं, दोनों पैर नहीं, घाजा की सोरंगों में रहता था, वीलचेयर से चलता था. इसमाईल हानिया के हत्या के बाद इरान और अमेरिका के बीच तनाव बरता दिख रहा है, इरान ने आरूप लगाया है कि इसराइल ने अमेरिका की मदद से इस हमले को अन्जाम दिया, वहीं अमेरिका ने कहा कि उसका इसमाईल हानिया की हत्या में कोई भूमिका नहीं है. इधर इस्माइल हानिया के हत्या पर इरान ने संयुक्त राश सुरक्षा परिशत की अमर्जन्सी मीटिंग गुलाई जिसमें इरान ने हानिया के हत्या के लिए इसरेल और अमेरिका को सीधे तोर पर जिम्मेदार ठहराया इस बैठक में इरान ने जोर देकर आरोप लगाया कि अमेरिका की सपोर्ट और खोफिया इंपुट के बिना इस्माइल हानिया का कतल नहीं हो सकता अमेरिका ने इरान के आरोब को सिरिस से खारिच कर दिया और कहा कि इसमाइल हानिया की हत्या की जानकारी अमेरिका को नहीं थी और ना ही वो इसमें शामिल है अमेरिका ने UNSC से इरान पर दबाव बनाने की अपील की ताकि इस्रेयल के खिलाफ प्रॉक्सी वार को बढ़ने से रोका जा सके इस बैठक में अमेरिका ने खुल कर इस्रेयल का समर्थन किया और कहा कि इस्रेयल को हिजबुला, खुथी और हमास जैसे आतंकी संगठनों के खिलाफ अपनी सुरक्षा करने का अधिकार है वहीं बैठक में शामिल फिलिस्तीन इस्रेयल पर बरस पड़ा और कहा कि इस्रेयल के पास सिर्फ एक चीज है, हिंसा और आतंक इस्रेयल ने भी सुरक्षा परिशद की बैठक में ये साफ साफ कह दिया है कि उसे अपनी रक्षा करने का पूरा अधिकार है जिसके लिए वो किसी भी हग तक जा सकता है, दूसरी और अमेरिका ने खुल कर इस्रेयल के साथ अपनी प्रतिबद्धता जाहिर की है मतलब साफ है कि अगर इरान ने इस्रेयल पर हमला करने की भूल की तो उसे दो ताकत मोर मुल्क इस्रेयल और अमेरिका का एक साथ सामना करना पड़ सकता है क्योंकि जब अमेरिका से पूछा गया कि क्या इरान को अपनी संप्रभुथा की रक्षा करने का अधिकार नहीं है तो सुनी अमेरिका ने क्या जबाब दिया तरह जब दो अगया जब दो तरह जारी है ऐसे में सवाल गे कि अगर युद्ध होता है तो कौन किस पर फारी पड़ेगा एरान के पास एक बड़ी नौसेना अधिक टैंग, वक्तरबंध वाहन और इंधन तक अधिक पहुंच है लेकिन जैसे ही बाद प्रशिक्षण और अब डेटेग तक्मीट की आती है तो इसरेल ठॉप पर है पैसे के मामदे में भी इसरेल इरान पर भारी परता देखता है इरान की जीडिपी 413 बिलियन है, जबकि इसरेल की जीडिपी 549 बिलियन डॉलर है इरान का सैने बजट 10 बिलियन डॉलर है, जबकि इसरेल का सैने बजट 22.4 बिलियन है जो लगभग ढाई गुना अधिक है, इसरेल के पास सबसे बड़ी ताकत अमेरिका की है एसरेल को अमेरिका का पूर्ण समर्थन है अमेरिका एसरेल को 3.8 बिलियन डॉलर की वारशिक सैनने सहायता देता है इससे एसरेल को अपनी सेना को मौडन बनाने की ताकत मिलती है माना जाता है कि इसरेल के पास जमीन, हवा और समुद्र से परमाडू हम देशुरो करने की ख्षमता है हलाकि इसरेल ने कभी भी खुले तोर पर अपने परमाडू हत्यारों के बुश्टी या खंडन नहीं किया है इसलिए अगर बात युद्ध तक पहुँचती है तो अभी तक इसरेल का पल्रा ली भारी साबित होता हुआ दिख रहा है महराश के सतारा में मेडिकल की एक शात्रा की चौथी मंजल से फेक कर हत्या कर दी गई इस हत्याकान का आरूप ही उसी के बॉइफ्रेंड को गिरफतार भी किया गया है आरूप है कि किसी और से अफेर के शक में बॉइफ्रेंड ने मेडिकल जात्रा की छट से फेक कर हत्या कर दी इस रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं आरूप ही सिंग की हत्या सिर्फिस लिए हुई क्योंकि उसके बॉइफ्रेंड दुरूप को शक था कि उसका फेर कहीं और है बस इसी शक ने मेडिकल के छात्रा की जान ले ली और मेडिकल के छात्र को हत्यारा बना दिया आरूप है कि आरूशी से नाराज धुरू ने उसे बात करने के बहाने एक घर की चौती मंजिल पर बुलाया और फिर उसे चौती मंजिल से नीचे फेक दिया जमीन पर गिरते ही आरूशी को भयानक चोटे आई और उसकी वही दर्दनाक मौत हो गई आरूशी बिहार के मुजफरपुर की रहने वाली थी जबकि आरूपी ध्रू हर्याणा के सोनी पत का रहने वाला था दोनों महरास के सतारा जिले में मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे इससे पहले आरूशी और ध्रू दिल्ली में साथ साथ पढ़ते थे आरूप है कि किसी और से अफेर का शक होने के बाद ध्रू ने आरूशी को अपने किराय के घर की छट पर बुलाया वहां दोनों में बहस शुरू ही जो हाथा पाई तक पहुँच गई आरूप है कि इसी दोरान ध्रू ने आरूशी को छट से धक्का दे दिया इस हत्याकान के बाद पुलिस ने ध्रू को गरपतार कर लिया है राहूल गांदी ने सोशल मीडिया एक्स पर दावा किया है कि लोगसभा में चक्रवियू वाले उनके भाशन के बाद एडी उनके यहां च्छापा डालने के तैयारी कर रही है राहूल ने 29 जुलाई को अपने भाशन में चक्रवियू का जिक्र किया था राहूल का दावा है कि एडी के अंदूरूनी सूत्रों ने उन्हें बताया है कि एक रेड की तैयारी हो नहीं है जिसका कि वो बाहें पहला कर इंतजार कर रहे हैं और राहूल डांधी के आरोप पर केंद्रीय मंतरी गिराज सिंग और शेवरा सिंग चौहान ने पलटवार किया शेवरास छोह कर दिए कर्चा करते। महाभारत के शकुनी की याद दिलाई तो वहीं गिराज सिंग ने राहूल से पूचा कि तो मैं समझता हूँ देश का दुर्भग्य है जो राहुल गांधी संबैधानिक पदपर एलोपी है सदन चल रहा है सदन के अंदर तो जूट बोलते ही हैं सदन के बाहर भी भरम फैलाने का काम किये हैं उन्हें चुनवती देता हूँ कि वो बता है कि कौन अधिकारी उनको फोन किया है यह सरमिंदित हैं दुनिया से जात का पूछते अपना जात बचाने से भाग रहे हैं यह सरमिंदित हो करके दुनिया में भरम फैलाने का काम इससे बड़ा जुट्ठा कोई आज तक एलोपी पर दालिया है उपसभापती जम किसी को छेड़ते नहीं है लेकर निगर कोई छोड़ दे छेड़ दे तो फिर छोड़ते भी आज अज वहीं से आरंभ करना चाहता हूं बैट और होता वो आज यहां पस्थित होते हैं मानी उपसभापती जी उनको याद भी आये तो सकुन सकुनी चोपग चक्रव्यू और इन सारे सब्गों का संबंध है अधर्म से जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी उन पैसी सकुनी मतलब छल दोखे और कपट के प्रतीक थे चोपग में तो धोके से हड़ाया गया था और चक्रव्यू मतलब फेर वाया और नहीं घेर के मारना अब कांगरेस को क्यों चक्रव्यू सक्नी चोपग यह याद आते हैं मानी उपसभापती जी उपसभापती जी जब महा भारत काल में हम जाते हैं तो हमें तो भगवान स्रीक्रिक्रिश्क में याद होते हैं यदा यदा ही धर्मस से गिलानीर भवती भारता अव्यत्थानम धर्मस तदात्मानम स्डाम्यम परित्रानाई साधुनाम बिना साइच दुसक्रताम धर्मस संस्थाप नार्थाई संदोबाबी यूगे यूगे हमको तो कनिया यादाते जब जब धर्म की आनी होगी अधर्म बढ़ेगा पाप बढ़ेगा अत्याचार अनाचार बढ़ेगा तब तब धर्म की रक्षा और अधर्म के नास के लिए मैं बार बार आऊंगा ये भगवान सिर्कृष्ट ने कहा था लेकिन अनीती और अधर्म किसने किया ठागी किसने की बाननी उपसभापती जी कांग रेस के डी आने में ही किसान विरोध है मैं ये कहना चाहिए मुझे लगता है कि वो इस बात को पचानी पारे कि एक कुशल प्रशाशक विश्व के अंदर परसिद्ध नेता नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार जनता के मेंडेट से परधान मंत्री बने हैं और जिस प्रकार से उन्होंने भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की है तो उनक प्रकार ऑने वाला है तो उन्होंने उसको व्यक्त किया अपने डर को व्यक्त कि अपने सुभाव के विपरीत खड़े हुए भी दो बार ग्रह्मंत्री जी और फिर दो बार राजनाजी जो बची खुती चुनाओं में इज्जत थी भाश्वा की 303 से 240 पर आ गई इसमें 40 बेवानी के निकाल दो तो 200 सिखे बखें उत्राखन के केदारनाथ में पैदल मार पर बादल फटने और लेंड स्लाइड के बाद कई पैदल यात्री प्रभावित हुए कई पैदल आज से तबाह हो चुके हैं इस दोरान कई तीर्थ यात्री भी फस गए जिनका लगातार रेस्क्यू किया जा रहा है तस्वीर आप अलग लग देख सकते हैं आठ तस्वीर इस पर आपकी टीवी स्क्रीन पर है गुरुवार से अब तक करीब 6000 लोगों का रेस्क्यू किया जा चुक है रेस्क्यू अभियान के दौरान आज हैलिकॉप्टर की भी मदद ली गई आज लिंचोली से रेस्क्यू अभियान चलाया गया शुरू किया गया साथी केदारनाथ धाम में फसे यातियों के रेस्क्यू के लिए सेना का MI-17 और चिनूक हेलिकॉप्टर्स का सहरा लिया जा रहा है के दारनाथ आपदा में राहत और बचावकारे में SDRF के साथ ही NDRF की टीमें भी जूटी हुई है इस आपदा के बीच NDRF की टीम भी उस इस्थान पर पहुँची जहां बादल फटने और लेंड्सलाइड की घटना हुई थी पहाडों पर भारी बारिश से हालात बिगड़ गए इमाचल प्रदेश के कई जिलों में नदियां उफान पर हैं तो बादल फटने से कई लोगों के लापता होने की भी खबर आई है इस रिपोर्ट में आईए देखते हैं इमाचल में बारिश कवेस मोट कुल्लों में फटा बादल पर अंडी में तबाहिए लहरों का तुम्रां इमाचल में त्राहिवा आस्मानी तबाहिए पहार पर फिराए बादलों की दहार मुसीबत में पहार फुत्रक के शक्ती प्रदर्शक की ये वो तस्वीरे हैं जिने देखकर आपीजी का देल लगते हैं देहल उठाए लहरों ने ऐसा कहर बर पाया कि देखते ही देखते एक विशाल का इमारत इन लहरों में समाने हैं ये मरी कर्ण की तस्वीरे जहां रोम के खड़े कर देने वाला ये विडियो रिकॉर्ड किया गया है देखिए कैसे मौसराधार बारिश के बाद आएस सैलाब ने इस इमारत को लिए लिए ये मंडी के ही पड़ोह बाजार की तस्वीरे जहां व्यास नदी का पानी लोगों के घरों तक शिकंजा कसने लगा है आलम ये हो चुका है कि डरे सह में लोग सुरक्षट छिकानों को तलाश रहे और प्रशासन की तरफ से लगातार लोगों को सावधान रहने की हिदायद दी जा रही संसनाती लहरें जिस रास्ते से होकर गुजरी वहां एक जटके में सब कुछ तबाह होते है खुलू सियाई ये तस्वीरें इस बात की गवा ही देती है कि जब खुद्रत को हुराम मचाती है तो सब कुछ अपने साथ में जाती है दावा क्या जा रहा है कि इस सहलाब की जट में आकर कई लोग अपनी चान गवा चुके जब कि कई घर पूरी तरह से तबाह हो चुके मलाना के इस हाइट्रो प्रोजेक्ट को ही देख लीजी जिसे रिवर बेट के रास्ते पर बनाया कि लेकिन अब ये हाइट्रो प्रोजेक्ट कुद्रत की पावर के आगे सरेंडर कर चुका है कबर है कि पहले बादल फटा और फिर डैम के दिवारें जवाब दे गए जिसका अफर ये हुआ कि पल भर में सब कुछ सेलाब की लहरों में समा गया बागी पुल से आई ये तस्वीरें भी देख लीजे जहां प्रकरति ने ऐसा प्रहार किया कि दरजनों गाडियां और घर अचानक आए बार के मिनिट चड़ गया मनाली में ब्यास नदी ने रौदर रूप धारण का रखा है जसका असर ये हुआ कि नैशनल हाईवे 3 पूरी तहें से तबाह हो गया है इतना ही नहीं हिमाचल के कई जिलों में भारी से बहुत भारी बारिश का अलर्ट की जारी किया गया है मौसम विभाग के मताबिक बिलासपुर, चंबा, हमीरपुर, कांगडा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सिर्माओर, सोलन और उना में तबाही वाली बारिश का लगातार अलर्ट जारी है यानि हिमाचल में आने वाले कुछ और घंटे भयानक तबाही की और इशारा कर रहे हैं यही वज़े है कि लगातार लोगों से यही अपीर की जा रही है कि ना तो नदियों के पास जाने की कोशिश करें और ना ही जादा अपने खरों से निकले हैं स्पेशल रिपोर्ट में फिरहा लेता है आगे देखिए महारो राजिस्थान